नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त MKS Mahisaini. दोस्तों आप देख रहे हैं पदार्थ विज्ञान द्वितीय पेपर के लेक्चर्स वीडियो। ठीक है, अगर आप अन्य सब्जेक्ट जैसे एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, अष्टांग हृदय, sanskrit के वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे आपको सेपरेट जैसे physiology paper first, physiology paper second, anatomy paper first, anatomy paper second के Systematic तरीके से आपको वहाँ पे वीडियो मिल जाएंगे। तो चेकआउट कीजिए मेरी प्लेलिस्ट को और देखिए। आपको हो सकता है आने वाले इसी लेक्चर्स वीडियो में स्क्रीन पे थोड़ा कम दिखाई दे या धुंधला दिखाई दे, क्योंकि यह ऑनलाइन क्लास की रिकॉर्डिंग है जो मेरे द्वारा ली जाती है। कभी-कभी मैं क्लास लेता हूँ ऑनलाइन रिकॉर्डिंग, तो मैं रिकॉर्ड करता हूँ, उनको यूट्यूब पे अपलोड करता हूँ, तो हो सकता है आपको कम दिखाई दे। अगर आपको जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहे जो नोट्स आपको चाहिए तो आपको मुझसे कांटेक्ट करना होगा। मेरे ग्रुप के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उनको ज्वाइन हो जाइए। ठीक है, आप मुझे पर्सनल मैसेज कीजिए और आपको नोट्स मिल जाएंगे। मैं आपको बता दूं, आपको नोट्स के लिए पे करना होगा। तो अब Lecture स्टार्ट करते हैं। Thank you.
तो कल अपन ने किया था अनुमान के प्रकार, आज करेंगे फिर अनुमान के प्रकार दो प्रकार के थे, स्वार्थ अनुमान और परार्थ अनुमान। तो परार्थ अनुमान में थे पंच अवयव की, पंच अवयव अपन के लिए थे प्रतिज्ञा, हेतु, उदाहरण, दृष्टांत और उपनयन और निगमन, ये अपन ने पांचों कर लिए थे। उसके बाद में करते हैं अगला टॉपिक है लिंग परामर्श। लिंग परामर्श क्या है? देखो ये तर्क संग्रह का कोटेशन है, याद करो तो करो, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है, कोटेशन पे ध्यान नहीं देना है, वो जो इंपॉर्टेंट होगा मैं बता दूंगा आपको। स्वार्थ अनुमिति हो या परार्थ अनुमिति हो, दोनों में ही लिंग परामर्श ही कारण है। लिंग परामर्श यहां बोल रहा है, देखो दोनों में ही लिंग परामर्श ही कारण है। अतः अनुमिति का करण होने से लिंग परामर्श अनुमान है। लिंग यानी कारण, परामर्श यानी जो लास्ट में अपन ने किया था ना भाई, परामर्श करते हैं किस तरीके से, प्रत्यक्ष प्रमाण कंप्लीट हुए तो बहुत दिन हो गए। वैभव पटेल आप बहुत पीछे हो, शायद आप बहुत क्लास में लेट हो, प्रत्यक्ष प्रमाण को हुए तो तीन दिन हो गए। आज लिंग परामर्श कर रहे हैं। स्वार्थ अनुमति या परार्थ अनुमति दोनों में ही लिंग परामर्श ही करण है। अतः अनुमति का करण होने से लिंग परामर्श अनुमान है। देखो ये बोल रहा है लिंग परामर्श अनुमान है, ये बोल रहा है कि स्वार्थ अनुमति अनुमान हो। देखो टाइप्स किए थे ना अपन ने अनुमान के दो प्रकार के, स्वार्थ अनुमति या परार्थ अनुमति, दोनों ही लिंग परामर्श ही करण है। मतलब दोनों में जो अनुमान निकलता है, रिजल्ट निकलता है लास्ट में, अपन ने परामर्श किया था ना, अपन ने जब टर्मोलॉजी स्टार्ट की तो उसमें एक परामर्श भी था कि लास्ट में परामर्श होता है, विचार विमर्श होता है।
वीडियो मिल जाएगा बाद में, अभी तो क्लास ले लेते हैं, ठीक है। लिंग परामर्शी करण है, अतः अनुमति का करण होने से लिंग परामर्श अनुमान है। ये ऐसे बोलना चाहता है कि चाहे कोई सा भी अनुमान हो, स्वार्थ अनुमान हो या परार्थ अनुमान हो, लास्ट में जो रिजल्ट निकलता है कि पर्वत पर अग्नि है, रसोई में अग्नि है, मतलब जो भी रिजल्ट निकलता है, जो भी अपन ने अनुमान लगाते हैं, मतलब परामर्श करके, वही अनुमान है। जो हेतु, लिंग यानी कारण, हेतु, हेतु परामर्श, हेतु का जो परामर्श करते हैं, जो ज्ञान विवेचन करते हैं ना, उसके बाद में जो रिजल्ट प्राप्त होता है उसी को अनुमान है। तो सिंपल सी बात ये ऐसे बोलना चाहता है कि अनुमति का करण होने से, मतलब अनुमति यानी अनुमान का करण होने से, मतलब कारण होने से, हेतु परामर्श, लास्ट में देखो हेतु यानी लिंग यानी हेतु होता है, मतलब कारण, जिस वजह से अपन को पता लग रहा है, जिस वजह से, जैसे बादलों को देख के बारिश का अनुमान, तो हेतु कौन हुआ, लिंग कौन हुआ, बादल। तो जो परामर्श किया, भाई बादल उठे हुए हैं, बिजली कड़क रही है, अपन ने ऐसे विचार विमर्श किया और लास्ट में अनुमान हुआ कि बारिश होने वाली है। तो लिंग परामर्श, हेतु पे अपन ने जो परामर्श किया था, चाहे वो स्वार्थ अनुमान हो चाहे परामर्श अनुमान हो, दोनों पे जो विचार विमर्श किया था ना और अनुमान लगाया था, उसी को अनुमान कहते हैं। जिससे वो ज्ञान होता है वो अनुमान है, ठीक है। लिंग तीन प्रकार का होता है, जो लिंग परामर्श है वो तीन प्रकार का होता है, अन्वय व्यतिरिक्त, केवल व्यतिरेक और केवल अन्वय और केवल व्यतिरिक्त, तीन तरह के। देखो इन वर्डों पर ध्यान देना, ये वर्ड ही समझाएंगे। कल मैंने आपको बता रहा था अन्वय का मीन्स क्या होता है, व्यतिरिक्त का मीन्स क्या होता है, कल मैंने आपको समझाया था। तो अन्वय व्यतिरेक, इसमें अन्वय प्लस अन्वय व्यति दोनों वर्ड हैं, अन्वय और व्यति दोनों पहले वाले में, केवल अन्वय दूसरे वाले में ओनली केवल अन्वय है, तीसरे वाले में केवल व्यतिरेकी, केवल व्यति ओनली, मतलब जैसे कि तीन दोस्त थे, पहले तो मतलब जैसे कि वात पित्त दोनों को एक साथ कर दिया तो वात पित्त बन गया, वात को अलग कर दिया तो एक वात हो गया एक पित्त हो गया, तीन जोड़े बन गए ना। इसी तरीके समझो इसको कि केवल और अन्वय दो वर्ड है, केवल और अन्वय को एक साथ लेके आ गए तो पहला पोर्शन बन गया अन्वय व्यतिरिक्त, फिर इन दोनों को अलग कर दिया, एक में तो अन्वय कर दिया एक में व्यतिरिक्त, इसलिए तीन तरह के बन गया। तो इसको समझना, पहला है अन्वय व्यतिरेकी। तो अन्वय यानी क्या होता है, साथ भी होता है, और व्यतिरेक यानी उसका विपरीत, अन्वय का विपरीत मतलब अभाव। अपन ने कल समझा था अन्वय यानी होता है साथ होना और व्यतिरेक यानी होता है अन्वय के विपरीत, व्यतिरेक मतलब विपरीत, उसके अपोजिट। तो ये दोनों साथ हैं, दोनों वर्ड साथ में, दोनों का मीनिंग एक साथ निकलेगा। कैसे? जिस लिंग के साथ अन्वय तथा व्यतिरेक दोनों प्रकार की व्याप्ति के दृष्टांत प्राप्त हो, दोनों प्रकार की व्याप्ति, व्याप्ति मतलब किसमें, व्याप्ति दो प्रकार की थी, अन्वय व्याप्ति और व्यतिरेक व्याप्ति। अन्वय में यानी होता साथ, बहुत लिंक है आपस में, तभी तो जिसने कल की क्लास ली है ना, ध्यान से सुनिए, उसको समझ में आएगा।
जिस लिंग के साथ अन्वय यानी साथ और व्यतिक्रम मतलब उसका अभाव, दोनों प्रकार की व्याप्ति, अन्वय व्याप्ति और व्यतिक्रय व्याप्ति के दृष्टांत प्राप्त हो उसे अन्वय व्यतिरेकी कहते हैं। मतलब दोनों का साथ है ना, इसलिए दोनों का एग्जाम्पल दे दिया। अब समझेंगे आगे। जैसे जहां पर आग होती है वहां पर धुआं भी होगा, ये था साथ साथ अन्वय का, भाई धुआं है तो अग्नि है, ये था अन्वय का उदाहरण। तो अन्वय व्याप्ति का उदाहरण यहाँ पे आ गया। अब व्यतिक्रय व्याप्ति का उदाहरण देखो, और जहां धुआं होगा वहां आग भी होगी, ये तो हो गया अन्वय का। जैसे रसोई घर में, यह है अन्वय व्याप्ति, क्लियर। जहां आग नहीं है वहां धुआं भी नहीं होगा, जैसे जलाशय में, यह व्यतिक्रय व्याप्ति है। तो दोनों के एग्जाम्पल एक साथ आना यह है अन्वय व्यतिक्रय लिंग परामर्श। मतलब दोनों की व्याप्ति, दोनों व्याप्ति है ना, जहां जहां धुआं वहां वहां अग्नि, जहां अग्नि नहीं वहां धुआं भी नहीं, मतलब जहां अग्नि नहीं वहां धुआं भी नहीं। जैसे जलाशय, जलाशय में धुआं नहीं भी है तो अग्नि भी नहीं होती। तो दोनों प्रकार के उदाहरण एक साथ दे दिए, तो दोनों, क्योंकि वर्ड भी तो दोनों साथ में आ रहे हैं, अन्वय और व्यतिरेक। मैंने आपको कल बोला था टर्मिनोलॉजी में समझना, अन्वय का मीनिंग समझना साथ, और व्यतिरेक मतलब विपरीत, अनुपस्थिति, अभाव। व्याप्ति में अपन दो प्रकार की व्याप्ति की थी, अन्वय व्याप्ति और व्यतिक्रय व्याप्ति। अन्वय में मैंने बताया था कि साथ रहता है, जैसे जहां जहां धुआं वहां वहां अग्नि, और जहां धुआं नहीं वहां अग्नि भी नहीं तो जलाशय। तो दोनों के एग्जाम्पल यहाँ पे दे दिए, अन्वय व्यतिरेक, क्योंकि नाम भी दोनों का ही आ रहा है। अब अगला देखो, केवल व्यतिरेक्ति नहीं, केवल अन्वय। दूसरा है केवल अन्वय, जैसे कि वात और पित्त दोनों साथ थे उदाहरण में। अब अगले वाले में क्या किया, वात को अलग कर दिया, पित्त को अलग कर दिया। तो पहला है केवल अन्वय, तो इसमें ओनली अन्वय मतलब साथ वाला एग्जाम्पल पाया जाएगा। जिस लिंग के साथ केवल अन्वय व्याप्ति हो, जिस लिंग के साथ केवल अन्वय व्याप्ति, लिंग यानी हेतु, कारण, जिस हेतु के साथ केवल अन्वय व्याप्ति हो उसे केवल अन्वय कहा जाता है। जैसे घट अभिधेय है क्योंकि वह प्रमेय है, समझाऊंगा टेंशन मतलब। जैसे घट अभिधेय है क्योंकि वह प्रमेय है, यहाँ पर जो प्रमेय है वह अभिधेय, ऐसी अन्वय व्याप्ति तो है, लेकिन जहाँ अभिधेयत्व नहीं है वहां प्रमेयत्व भी नहीं है। ऐसी प्रमेयत्व और अभिधेयत्व की व्यतिरिक्त व्याप्ति नहीं है, क्योंकि संसार की सभी वस्तु प्रमेय और अभिधेय भी है।
ये ऐसे बोल रहा है। अब इसको है ना इस उदाहरण से समझोगे ना तो आपको बहुत परेशानी होगी, जैसे मैं समझा रहा हूं वैसे समझो।
इसका मीनिंग क्या है, केवल अन्वय। तो सीधा सा बात है कि ऐसा अनुमान कि अपन लिंग परामर्श कर रहे हैं कि लिंग परामर्श प्राप्त होता है उसको अनुमान कहते हैं। ये तीन प्रकार का होता है, केवल व्यतिरिक्ति मतलब अन्वय और व्यतिरिक्त दोनों साथ वाला, और ये है अन्वय वाला। तो ऐसा अनुमान जिसका ओनली साथ वाला एग्जाम्पल हो, जैसे अपन ने बोला कि ये वस्तु है, ये द्रव्य है, ठीक है, संसार में सभी चीजें द्रव्य है, क्योंकि या तो निर्जीव होगी या सजीव होगी या चेतन होगी या अचेतन होगी। तो ये बोलता है कि यह प्रमेय, देखो यहाँ पे बोलो क्योंकि संसार की सभी वस्तु प्रमेय है और अभिधेय भी है, मतलब जानने योग्य भी तो है। जैसे अपन ने निर्जीव कोई सी भी सामने कितनी वस्तु देख लो, चाहे छोटी से छोटी, निर्जीव से निर्जीव हो, चाहे सजीव से सजीव, बड़ी से बड़ी, सभी चीज प्रमेय है। ऐसे थोड़ी है कि भाई ये वस्तु ही नहीं है, अपन को दिख रही है लेकिन उसका अभाव है, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये ऐसा बोलना चाह रहा है कि जिसमें हमेशा साथ हो, हमेशा साथ हो, उसका एग्जाम्पल अभाव वाला एग्जाम्पल कभी नजर ना आए, दिखे ही नहीं, किसी मस्तिष्क में उपज ही ना हो, उसकी उत्पत्ति ना हो, केवल अन्वय, अन्वय यानी सात, ऐसे एग्जाम्पल जो हमेशा सात वाले एग्जाम्पल साथ में दे। जैसे कि अपन ने बोला ना, जहां जहां धुआं वहां वहां अग्नि, ये तो था सात वाला एग्जाम्पल। अब मैं ऐसे बोलूं कि जहां जहां धुआं नहीं है वहां अग्नि भी नहीं है, तो ये उसका विपरीत मिल गया ना साथ में कि भाई जहां धुआं नहीं है वहां पे अग्नि भी नहीं है। लेकिन ऐसा केवल अन्वय में ऐसा उदाहरण नहीं मिलेगा आपको। तो ऐसे जिस लिंग के साथ केवल अन्वय व्याप्ति हो उसे केवल अन्वय कहा जाता है। जैसे घट अभिधेय क्योंकि वह प्रमेय, अभिधेय मतलब घट यानी घड़ा, ठीक है, जिसको जाना जा सके, क्योंकि प्रमेय वस्तु है एक तरह की, इसको जाना जा सकता है, इसका नाम दिया जा सकता है। ऐसे थोड़ी है कि भाई घड़ा के बारे में कल्पना कर रहे हो और आपको घड़े का कुछ पता आता पता ही नहीं है, कल्पना करोगे तो कुछ ना कुछ है उसके बारे में। तो ये है, तो मतलब इसका अभाव वाला जो व्यतिक्रय व्याप्ति है ना, उसका मिसिंग मिलेगी, इसमें मतलब नहीं मिलेगा। अब इसको आप समझने की कोशिश करना कैसे कि इसमें केवल सात वाले एग्जाम्पल पाए जाते हैं। अन्वय यानी सात होना, इस बात को पकड़ लो तुम तो, तब आपको समझ में आ जाएगा। और जब ज़्यादा भी समझ में नहीं आया ना, एग्जाम्पल भी समझना है, तो आपको जब क्वेश्चन आ भी जाए तो भाई आपका माइंड ज़्यादा ही डिस्टर्ब हो रहा है इस चीज़ को समझने में, तो कोई बात नहीं, आपने लिंग परामर्श की परिभाषा लिख दी, पहला समझ में आ गया, दोनों एग्जाम्पल लिख दिए पहले के अन्वय व्यतिरेक के, अब दूसरा है केवल अन्वय। तो इसमें ओनली परिभाषा लिख दो और इतना लिख दो कि जैसे घट अभिधेय है क्योंकि वह प्रमेय है, बस इतना सा लाइन याद करनी है, क्योंकि घट अभिधेय है क्योंकि वह प्रमेय, इतना भी लिख दोगे ना काफी है। जैसे जिस लिंग के जिस लिंग के साथ केवल अन्वय व्याप्ति हो उसे केवल अन्वय व्याप्ति, इसमें परिभाषा में कोई रटने की चीज नहीं, क्योंकि जिस लिंग के साथ केवल अन्वय हो उसे अन्वय, केवल अन्वय अन्वय ही कहा जाता है। इतना ही लिखना है, ये तो समझने की कोशिश कर लो या फिर इसको रट लो। समझने में ये है कि कि इसमें ओनली सात वाला एग्जाम्पल पाया जाता है, अभाव वाला एग्जाम्पल नहीं पाया जाता, ठीक है। अब तीसरा देखो केवल व्यतिरेक। अब केवल व्यतिरेक तो मतलब ओनली अभाव वाला एग्जाम्पल पाया जाएगा इसमें, सात वाला एग्जाम्पल नहीं पाया जाएगा। देखो मैं वर्डों पे ही चल रहा हूँ, वर्ड पकड़ेंगे तो ही समझ में आएगा, क्योंकि ये थोड़ी है ना पदार्थ विज्ञान, तभी तो बोलते हैं ना थोड़ी दर्शनों पे आधारित है, बहुत हाई लेवल के, मस्तिष्क को अपने उसी लेवल पे जाके सोचना पड़ेगा। या तो अपन BAMS 1st year में तो अपन क्या शब्दों को पकड़ लो कि इस शब्द का मीनिंग ये आता है तो अपन इजीली समझ लेंगे। तो शब्दों को पकड़ लिया मैंने, क्योंकि उतना ही माइंड है अपनों में। अभी BAMS first year, second year, third year, final year, कोई अपन ज्ञाता नहीं है किसी चीज़ के, तो अपन को क्या समझने के लिए, पास होने के लिए और अच्छे से समझ में आ जाए तो वर्डों को पकड़ो। वर्ड क्या पकड़ लिया अपन ने, अन्वय और व्याप और व्यतिक्रय। अन्वय यानी होता है साथ, व्यतिक्रय उसका विपरीत यानी अभाव वाला भाव। तो केवल व्यतिक्रय, जिस लिंग के साथ केवल व्यतिक्रय व्याप्ति हो, जिस लिंग के साथ केवल व्यतिक्रय व्याप्ति हो। अब देखो परिभाषा में तो कोई परेशान नहीं है, सिंपल सी बात है, नाम से पता चल रहा है। जिस लिंग के साथ केवल व्यतिक्रय व्याप्ति हो उसे केवल व्यतिक्रय कहती कहते हैं। जैसे पृथ्वी अन्य तत्व आदि जल आदि से भिन्न है, क्योंकि इसका गुण गंध है, जो आंखों से भिन्न, जो अन्यों से भिन्न नहीं, वह गंध युक्त भी नहीं, जैसे जल। जहां इस प्रकार का उदाहरण दिए गए कि जो गंध वाला है वह अन्य तत्वों से भिन्न है, क्योंकि गंध पृथ्वी के अतिरिक्त अन्य तत्वों में नहीं पाया जाता।
सिंपल सी बात है कि अगर मैं बोलूं कि तेज तेज गर्मी पड़ रही है, मान लो सूरज चमक रहा है, मैं बोलूं सर्दी होनी चाहिए इस समय, नहीं हो सकती, क्योंकि अभाव है, क्योंकि इस समय उसके विपरीत उपस्थित है, सूर्य उपस्थित है, गर्मी उत्पन्न कर रहा है। अब मैं बोलूं कि भाई गंध है जो आंखों से दिखनी चाहिए, नहीं दिख सकती, क्योंकि वो पृथ्वी का गुण है, अब नासा से ही ग्रहण कर सकते हैं। मैं बोलूं कि शब्द है कानों से दिख, मतलब रूप है जो अपन देख रहे हैं वो कानों से दिखाई देना चाहिए, नहीं, क्योंकि उसका काम ही नहीं है, अभाव है हर चीज का, जिसका जा जिसके साथ संयोग है वो उसी का काम करेगा। एक तरीके से अभाव को प्रदर्शित किया है इसने ओनली केवल व्यतिक्रय ने। केवल व्यतिक्रम, मैंने एक ही बात बोली, व्यतिक्रय मतलब अन्वय का विपरीत, अभाव को प्रदर्शित करता है। अब कैसा भी एग्जाम्पल ले लो, मैं 4 से 5 एग्जाम्पल दिए आपके सामने। यहाँ पे दे रखा है पृथ्वी, पृथ्वी अन्य तत्व जल आदि से भिन्न है। जैसे पृथ्वी है, यहाँ पे पृथ्वी को मैन बना दिया, ये मतलब पृथ्वी महाभूत है, नासा ग्रंथि उसको मैन बना दिया, जल आकाश बागी सारे अलग कर दिए के भिन्न है, क्योंकि इसका गुण गंध है, जो अन्यों में अन्यों से भिन्न नहीं वह गंध युक्त भी नहीं, जैसे जल। समझो इस चीज को। अब जल में गंध थोड़ी पाई जाएगी, मतलब जल में, अब जल का एग्जांपल देके बोल रहा है कि जल में गंध का अभाव, अभाव कर दिया इसने। इसको कैसे भी करके अपने एग्जाम्पल को सिद्ध करना था कि अभाव को प्रदर्शित करने के लिए केवल व्यतिक्रय लिंग परामर्श को बोलते हैं। ये बता बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, तो कॉम्प्लिकेटेड से बचने के लिए क्या करना है तुमको, तुमको पता है ना, ओनली शब्दों पे। जब मैं व्याप्ति पढ़ा रहा था तब मैंने बोला था इन शब्दों को ध्यान से सुनना, केवल व्याप्ति अन्वय व्याप्ति। केवल व्याप्ति का माने जहां पर साथ का संयोग का एग्जाम्पल आए, जहां जहां अग्नि वहां वहां धुआं, नहीं जहां जहां धुआं वहां वहां अग्नि। और यहाँ जो व्यतिक्रय व्याप्ति थी उसमें मैंने बताया था कि इसमें अभाव होता है कि अग्नि भी नहीं तो धुआं भी नहीं, जैसे जलाशय।
तो यही है केवल व्यतिरेक में, मतलब अब जल में ये गंध का अभाव बता रहा है, हो ही नहीं सकता क्योंकि अभाव तो है ही, क्योंकि गुण ही नहीं है, अलग है, उसका अलग है, जल का अलग है, गंध का अलग है। तो इसने अभाव को प्रदर्शित करने के लिए एक एग्जाम्पल दे दिया। मैं ऐसे बोल सकता हूँ आकाश में गंध का अभाव, मैं ऐसे बोल सकता हूँ रूप में गंध का अभाव, क्योंकि अपन को अभाव सिद्ध करना है, बहुत सारे एग्जाम्पल है, तो अपन लिख सकते हैं बहुत सारे एग्जाम्पल आपके। अब तक आपने इतना स्टडी कर लिया कि भाई गंध ओनली पृथ्वी नासा में ही पाई जाएगी, ठीक है। तो अपन बोल सकते हैं जल में गंध का अभाव, श्रोतेंद्रिय में गंध का अभाव, तो क्योंकि अभाव केवल व्यतिरेक। क्लियर। ये था लिंग परामर्श, बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, शब्दों पे जाओगे तो ही समझ में आएगा, इसलिए मैंने नोट्स की बजाय बुक को चुनना आज। मुझे पता था कि नहीं था आपको बहुत सारी परेशानी होगी, अब मैं वहाँ पे कितना ही समझा लेता आपको समझ में नहीं आता। अब देखो सद हेतु, सद हेतु, अब देखो ये हेतु, हेतु यानी कारण, जिस वजह से अपन सिद्ध करना है, साधु को सिद्ध करते हैं हेतु। अपन टर्मोलॉजी में स्टडी किया खूब, हेतु यानी जिसकी सहायता से अपन सिद्ध करते हैं, साधु को सिद्ध करते हैं जिसकी सहायता से। जैसे धुआं हेतु था अग्नि को सिद्ध करने के लिए, तो सद हेतु यानी सत्य हेतु किसे कहते हैं, सत्य कारण किसे कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है दो नंबर के हिसाब से। हेतु के बिना साध की सिद्धि नहीं की जा सकती। अगर कोई कारण ही नहीं होगा, जैसे अपने अग्नि को सिद्ध करना है धुआं का कारण दिया, बारिश को सिद्ध करना है बारिश आएगी, अनुमान ही तो लग रहा है क्योंकि अपन अनुमान प्रमाण बढ़ रहे हैं। बारिश को सिद्ध करना है कि बारिश होने वाली है, तो अपन ने उसको बादलों को कारण माना, हेतु माना, इस तरीके से कि भाई इस लेडी को बच्चा होने वाला, अपन ने गर्भ का अनुमान लगाया कि गर्भ है इसी वजह से इसको अनुमान, अपन ने वो आई बाढ़ आई तो हमने वर्षा का अनुमान लगाया। तो जो हेतु होता है ना, हेतु के बिना साध की सिद्धि नहीं की जा सकती। कोई भी बात हो उसको सिद्ध करने के लिए हेतु की आवश्यकता होती है। अनुमान की सत्यता बहुत हद तक हेतु पर आधारित होती है। जो अपन अनुमान लगा रहे हैं ना किसी भी चीज का, अगर वाजिब, जायज और नॉलेजेबल वो हो ना कारण, कि यार अपन कोई बोलता है ना तर्क वितर्क करते हैं, अनुमान लगाते हैं कि यार देख इस व्यक्ति ने ऐसा बोला है। मैं जैसे कि मैं बोलूँ, कोई पेशेंट आया कि डॉक्टर साहब मेरे को पेट में गुड़गुड़ हो रही है, मतलब अपान वायु एक तरीके से, तो उसको वो बोले रात को क्या खाया, उसने बोला कि रात को मैंने रूखी सूखी बस रोटी खाई थी और मतलब कटु तिक्त कसाय वाले भोजन किए थे मोस्टली, समझाने के हिसाब से बोल रहा हूँ कटु तिक्त। तो अपन अनुमान लगा लेते हैं कि हाँ कटु तिक्त कसाय खाई तो मतलब वात की वृद्धि, तो वात की वृद्धि मतलब जरूरत से ज़्यादा वात की वृद्धि होगी, इसलिए इसका पेट में गुड़गुड़ हो रही है। तो अपन क्या करेंगे, उसको ऐसे रसों का सेवन कराएंगे जो वात का समन हो, जैसे मधुर। तो वैसे ही कि अनुमान की सत्ता बहुत हद तक हेतु पर ही आधारित होती है कि अनुमान की सत्ता, जो अनुमान लगा रहे ना कि भाई ऐसा अनुमान क्यों लगा रहे, तो हेतु के ऊपर डिपेंड करता है, वो कारण के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कितना ठीक होगा, बारिश होगी कि नहीं होगी वो बादलों के ऊपर डिपेंड करता है कितने परसेंट बादल हैं। अपन ने लगाया अनुमान कि तेज बादल हैं, काले बादल हैं, ऐसे बोलते हैं ना आज तो छिरछिरे बादल हैं, बारिश नहीं हो सकती, बादल तेज हैं, बिजली कड़क रही है तेज, तो अपन अंदाजा लगा सकते हैं आज तो सौ परसेंट बारिश होगी।
तो ये सब हेतु के ऊपर डिपेंड करता है। अनुमान की सत्यता बहुत हद तक हेतु पर आधारित होती है, लेकिन हेतु सद हेतु होना चाहिए, लेकिन जो कारण है ना सद होना चाहिए, स्वच्छ होना चाहिए, मतलब मतलब, मतलब सत्य तो होना चाहिए, ना कि ऐसा हेतु। ऐसा नहीं है कि दोपहर हो रही है, सूरज चमक रहा है और अपन बोल रहे हैं छोटे से बादल से अपन बोलते हैं कि बारिश होनी चाहिए, बारिश होगी आज तो, अपन अनुमान लगा रहे हैं, तब नहीं होगी वो, क्योंकि ऐसा हेतु हो जाएगा वो। यदि हेतु निर्दोष मतलब सद हेतु है तो निष्कर्ष भी निर्दोष होगा। अगर हेतु वाजिब है, जायज है, रिजनेबल है, तो वो हमेशा सत्य होगा, जो अपन ने अनुमान लगाया वो हमेशा सत्य होगा। ठीक है, जैसे कि मौसम है, बारिश का मौसम है, ठीक है, यहाँ पे पानी भरा हुआ है बहुत ज़्यादा, तो अपन लगेंगे भाई बारिश हुई होगी इस वजह से यहाँ पे पानी भरा हुआ है, भरी मतलब दोपहर चल रही है, कोई ऐसा मौसम नहीं है और पानी भरा है, तो अपन सोचेंगे या तो किसी ने बिजली चला के छोड़ दी होगी, या किसी का या तो तालाब का जो वो होता है ना बंद बंद हट गया होगा किसी ने वहाँ पे, या किसी वजह से कृत्रिम पानी भरा है, अपन बारिश का ध्यान ही नहीं आएगा, ख्याल ही नहीं आएगा उस समय। और जैसे कि बारिश के टाइम पे तेज बारिश का मौसम और किसी व्यक्ति ने ऐसे ही पानी चला के भर दिया तो अपन यही सोचेंगे शुरुआत में तो यार बारिश आई होगी। तो वो डिपेंड करता है कि आप किस तरह का अनुमान लगाते हो, किस तरह का अपन हेतु चूज करते हो, तो निष्कर्ष भी दोषपूर्ण हो जाएगा। अगर मतलब हेतु इसमें लिखा हुआ कि तो निष्कर्ष भी निर्दोष होगा। यदि हेतु सदोष ऐसा हेतु है, मतलब जायज नहीं है, रिजनेबल नहीं है, ऐसे ही तुक्का लगा रहे हो, तुक्का लगाना बोलते हैं इसको, ऐसा हेतु हो, तो निष्कर्ष भी दोषपूर्ण होगा। तो सौ बात में से एक बात सिद्ध होगी, नाइन्टी नाइन फेल ही होगा। तुक्का लगाना हमेशा, तुक्का लगाना और जायज अनुमान लगाने में बहुत अंतर है, ये बात को ध्यान रखना। अपन ने लगाना भाई अनुमान लगाते हैं, ए बे सैदा आए, चार क्वेश्चन आए, ए बे सैदा, तो अपन ने एक को नेगलेक्ट कर दिया, भाई ये तो नहीं हो सकता, दूसरे को नेगलेक्ट कर दिया, ये तो नहीं हो सकता, तीसरे को भी नेगलेक्ट कर दिया, ये तो है ही नहीं इससे संबंधित, तो चौथा बचा उसको ये आंसर हो सकता है। ये होता है अनुमान सद हेतु। अपन बोलते हैं ना तुक्का, कुछ नहीं है ये ठीक है ठीक है, ए बे सैद है, वो बोलते हैं ना राम जी का घोड़ा रे ऐसे करके रे ए बे सैद है, उंगली घुमाते जाते हैं, लास्ट में जहाँ पे उंगली रुकी उसको टिक मार के आ जाते हैं, उसको बोलते हैं तुक्का लगाना। तो हमेशा ऐसा दे तो निष्कर्ष भी दोष पड़ूंगा तो आपका आंसर भी गलत ही होगा फिर, वो सीधी सी बात ये है। तो निष्कर्ष भी दोषपूर्ण हो जाएगा। हेतु लिंग साधन में समानार्थक है। हेतु लिंग साधन में जो हेतु है ना, जो मतलब कारण है जिसको साध्य करना है, साधन एक तरीके से अपन प्रमाण यानी क्या होता है, साधन ही तो होता है। और ये किसको, किसी भी चीज को साध्य करने के अनुमान ही तो लगा रहे हैं, तो अनुमान प्रमाण बात कर रहे हैं, तो एक तरीके से साधन ही तो ही कि हेतु लिंग साधन में समानार्थक है। प्राचीन न्यायिकों ने लिंग शब्द का ही अधिक प्रयोग किया है। हेतु में जब निम्न पांच गुण होते हैं तब वह सदहेतु कहलाता है। अब सदहेतु के पांच गुण दिए हैं नीचे, ये इंपॉर्टेंट है कि किसको सदहेतु बोल सकते हैं अपन, किसको सत्य कारण बोल सकते हैं कि ये अनुमान लगाने के लिए ट्रुथ है, वाजिब है।
प्राचीन न्याय न्याय मतलब जो न्याय दर्शन लिखने वाले वैज्ञानिक थे ने लिंग शब्द का ही अधिक प्रयोग किया है। मतलब लिंग, हेतु को लिंग प्रयोग का ज्यादा किया, लिंग अपन बोला ना, लिंग को हेतु ही बोला है, किन्होंने बोला है न्याय दर्शन में। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि किताब पढ़ रहे हैं तो किताब में सब डिटेल में लिखा हुआ है, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है ये, इसको नेगलेक्ट भी कर सकते हो आप। अब देखो ये पांच गुण ना सद हेतु के इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क लगा लो। आज डिटेल में स्टडी हो रही है क्योंकि बुक यूज कर रहे हैं अपन। पहला है पक्ष सत्व, हेतु का पक्ष में रहना। पक्ष में रहना, पक्ष यानी अपन ने क्या टर्मिनोलॉजी स्टडी की थी, पक्ष में यानी लोकेशन, स्थान। जैसे कि अपन ने बोला कि भाई जहां जहां धूम वहां वहां अग्नि, तो कहां पे पर्वत, पर्वत था पक्ष। अपन ने एग्जाम्पल दिया था कल ज्वर का, पक्ष क्या था शरीर, मतलब लोकेशन। तो हेतु का पक्ष में रहना, तो पक्ष में क्या रहना, उस साधु को जो सिद्ध करे ना उसके पक्ष में रहना, एक तरीके से भाई इसको ही सिद्ध करे वो। सपक्ष सत्व, हेतु का सपक्ष में भी बने रहना, कि जब प्रूफ हो जाए कि ये बात सत्य है तो उसमें भी उस हेतु की योगदान होना चाहिए एक्चुअली में ये ऐसी चीज थी। जैसे कि अपन ने कल किया था ना, पक्ष, सपक्ष और विपक्ष, तीन गोला मार के लास्ट में जो बीच में पंद्रह बीस मिनट की क्लास हो गई थी उसमें पक्ष, सपक्ष और विपक्ष। पक्ष में क्या था, पर्वत पर संदेह रहता है कि अग्नि है कि नहीं है उस पर, और सपक्ष में क्या हो जाता है, यकीन हो जाता है कि अग्नि है, तो उसमें भी इस हेतु का होना जरूरी है। यकीन किस तरीके से भाई अपन ने जाके देख लिया, आंखों से प्रत्यक्ष कर लिया उस चीज को कि भाई यहाँ पे देखो धुआं है तो अग्नि भी है, देखो आप, तो सपक्ष में भी उपस्थित होना चाहिए और पक्ष में भी, अनुमान में भी होना चाहिए। और जब रिजल्ट सामने आ जाए ना उस समय भी वो हेतु प्रेजेंट होना चाहिए कि देखो ये साथ में है इसके। अब देखो विपक्ष, विपक्षता सत्व, पक्ष विपरीत दृष्टांत में हेतु का अभाव। जैसे कि कोई व्यक्ति ने चोरी कर ली, एक एग्जाम्पल है समझने के लिए, किसी व्यक्ति ने चोरी कर ली तो अपन ने उसको बता रहे कि भाई इसने चोरी कर ली, तो हमने बोला कि देखो हमारी वस्तु है ये इसी के पास है तो इसने चोरी की है। तो ये अपना था कि भाई वस्तु जो है ना, जो मतलब जो वस्तु इसके पास पाई गई है इसलिए हम इसको चोर बोल रहे हैं। तो ये बोलता है कि विपक्ष सत्व, पक्ष विपरीत दृष्टांत में हेतु का अभाव। देखो पक्ष विपरीत है तो वो चोर बोलेगा देखो मार्केट में मिलती है वस्तु तो मैं मार्केट से लेके आया, लेकिन वो मार्केट में नहीं मिलनी चाहिए। मतलब सिंपल सी बात है, पक्ष विपरीत जो व्यक्ति एग्जाम्पल देना अपने बचाने के लिए, जो मतलब तर्क वितर्क करते हैं, दो वैज्ञानिक व्यक्ति, दो साधु पुरुष दृष्टांत दे रहे हैं आपस में, अपनी बात को सिद्ध करने में लगे हुए हैं। एक व्यक्ति ने सिद्ध किया, किसी बात को पकड़ लिया, जैसे कि भाई बरसात होगी, एग्जाम्पल दे रहा हूँ बरसात का, तो उसने बताया कि देखो बादल हैं, तो दूसरा व्यक्ति बोला नहीं होगी बरसात, तो बोला क्यों नहीं होगी बरसात, तो वो बोलेगा कि भाई बादल नहीं है। तो बादल उपस्थित उसका, उसके जो उदाहरण देता है, एग्जाम्पल देता है, कोई सा भी मान लो, उसमें उसकी उपस्थिति नहीं होनी चाहिए। ऐसे नहीं है कि वो उसकी तरफ भी खेल रहा है, उस तरह की दोनों पलड़ों में नहीं खेलना चाहिए। एक जगह मतलब एक विशिष्टता वाला हेतु होना चाहिए उसके, जो हमेशा सिद्ध करे अपनी बात को, सिद्ध करने वाला होना चाहिए। हमेशा दूसरे के विपरीत वाले दृष्टांत में उसका जिक्र नहीं होना चाहिए। जैसे कि अब मैं बोलूँ कोई गवाही देना चाहे कोई व्यक्ति कि डॉक्टर उसने देखा कि इसको मैंने खून करते हुए देखा, ठीक है भाई तू कहाँ था उस समय, मैं वहीं पे गली में था। दूसरा व्यक्ति बोल रहा है इस दिन तो ये मेरे पास डॉक्टरी मतलब मेरे पास दिखाने आया था, तू वहाँ पे हो ही नहीं सकता, तो झूठा साबित हो जाता है अदालत में। अपन बोलते हैं ना कि भाई कि किसी ने मर्डर कर दिया कोई व्यक्ति ने, ठीक है, वो अदालत में जाता है गवाही देने कि इसको मैंने मर्डर करते हुए देखा था। फिर वो बोलता है कि तू तो देख ही नहीं सकता क्योंकि तेरे को तो मैंने उस टाइम पे वहाँ पे था, तू वहाँ पे था, पिक्चर देख रहा था, या फिर तू उस समय उसके साथ बैठा था, तू उस समय वो हो ही नहीं सकता। तो जज उसकी बात को नकार देता है कि भाई एक व्यक्ति दो जगह नहीं हो सकता। तो यही है कि विपक्ष सत्व, विपक्ष में उसकी अनुपस्थिति होनी चाहिए। काफी सारे एग्जाम्पल हो गए। अबाधित विषयत्व, प्रत्यक्ष आदि प्रमाणों द्वारा किसी प्रकार वादित न होना। अगला चौथा है अबाधित विषयत्व। अगर अपन उसको देख भी लें, प्रत्यक्ष कर लें, अपनी इंद्रियों का यूज करके उसको जान लें, समझ लें उस हेतु को, तब भी वो अपनी जगह से ही नहीं हटना चाहिए, हमेशा उसको सिद्ध करने वाला चाहिए। मैंने एग्जाम्पल दिया वही धूम वाला, अग्नि वाला, कि अपन वहां पे पहुंच गए पर्वत पे और पर्वत पे देख रहे हैं, देख ये धुआं भी जा रही है और ये अग्नि भी रही, तो प्रत्यक्ष होने के बाद ही वो वहीं पे रहे। और असत्व प्रतिपक्ष तत्व, साध्य विपरीत वस्तु की सिद्धि के लिए अन्य हेतु का न पाया जाना। और सिंपल सी बात है, कोई जैसे झूठा व्यक्ति है या फिर कोई भी ऐसा जो सामने आपने कोई भी वाद विवाद कर रहा है, उसके पास उस हेतु को काटने वाला, उसका प्रतिकार करने वाला कि इसकी ये तो नहीं मान्य होगा, वो ऐसा हेतु भी नहीं होना चाहिए। इतना दमदार हेतु होना चाहिए, इतना जायज रीजन होना चाहिए, तो अनुमान हमेशा सौ परसेंट सटीक होगा। क्लियर? इसका एक एग्जाम्पल समझ सकता हूँ, जैसे कि अपन एबे सदे वाले क्वेश्चन देते हैं ना, पीएमटी में आते हैं, पीजी में भी देंगे अपन, तो दो क्वेश्चन तो वो पूछता है कि भाई आपने दो ऑप्शन तो ऐसे देख के बोलते हैं कि ये तो भाई सुश्रुत का है, ये चरक का है। अपन से पूछ रहे हैं अष्टांग का, तो ये सुश्रुत का हो गया, ये चरक का हो गया, दो तो ऐसे ही कैंसिल हो गए। तीसरा उसने दे दिया दर्शन के अनुसार, अपन को पता चल गया कि तीनों तो अलग हो गए, बचा चौथा, कंफर्मेशन नहीं है, तो अनुमान लगा के अपन बोलते हैं कि ये बचा। फिर अपन बोलते हैं उसको सिद्ध करने के लिए कि भाई ये यही क्यों चुना, तो अपन उसको सिद्ध कर सकते हैं, देखो ये तो था चरक का, ये था सुश्रुत का, ये था दर्शन का, अब बचा जो बचा हमारे आंसर, तो ये हमने अनुमान लगा के आंसर कर दिया। तो उसका प्रतिकार करने वाला नहीं होना चाहिए कोई सा भी। क्लियर? ये थे सदहेतु के पांच गुण, अगर ऐसा गुण होंगे, ऐसे अनुमान लगाएंगे इन गुणों के आधार पर देख के, तो कभी कोई बात झूठी नहीं होगी। तो ये है सदहेतु। अब आता है हेत्वाभास, संसार का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हर साल आता है। एक साल भी ऐसी नहीं है जब से 2013-12 के पेपर देखे हैं मैंने, तब से 2020-19 तक तो ये क्वेश्चन आया है, कंटिन्यू आया है, और हमेशा 5 नंबर, 10 नंबर, 5 नंबर, 10 नंबर, 5 नंबर, 10 नंबर। कभी कभी मान लो एक बार आया 2 नंबर में बस कि भाई हेत्वाभास के टाइप्स लिख दीजिए। और ये इतना डिफिकल्ट एंड कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, शायद ही आपको समझ में आए। तो इसका एक ही रीजन है, रटना, रट्टा मारना। रट्टा नहीं मारना तो शब्दों को समझना, कुछ भी करो लेकिन इस हेत्वाभास आपको आना चाहिए। इसको रट लो, इसकी लाइन लाइन टू रट लो, कितनी लाइन लिखनी है वो नोट्स में लिखी हुई है, नोट्स के हिसाब से आंसर देखे आओगे तो भी सही जाएंगे, लेकिन समझने के हिसाब से मैंने बुक आज चूज की है। हेत्वाभास संसार का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि मैं ये जानता हूँ जब से मैंने पेपर देखे हैं 2012 से और अब 2020 चल रहा है, 2020 में भी ये क्वेश्चन आएगा। क्लियर? तो जिसको आपको लगना है इंपॉर्टेंट तो लगाना ही है। अब देखो हेत्वाभास की परिभाषा, परिभाषा समझो पहले तो। हेत्वाभास होता क्या? हेतु आभास, हेत्वाभास शब्द दो शब्दों से मिलकर है, हेतु और आभास। इसका शाब्दिक अर्थ होता है हेतु की तरह झलकना या हेतु की भांति मालूम होना। एक्चुअली मतलब झूठा कारण, हेतु की तरह, हेतु नहीं है लेकिन हेतु की तरह है, मतलब एक तरीके से क्या बोलते हैं इसको, छलावा, दिखा, छलावा होता है ना, ये तो उसके जैसा दिखता है, डुप्लीकेट्स वो है, हेतु का डुप्लीकेट चाहिए, रियलिटी नहीं है। ये हेतु जो कारण था साध्य को सिद्ध करने वाला, उसका डुप्लीकेट है। और ये डुप्लीकेट जब आ जाता है ना तो व्यक्ति कंफ्यूज हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है कि अनुमान हमेशा गलत लगाता है। तो हेतु अपन बोलते हैं ना भाई हमारा अनुमान गलत क्यों हुआ, यार देखो बादल भी थे, बिजली भी कड़क रही थी, लेकिन बारिश नहीं हुई, तो अनुमान गलत हो गया। तो अपन हेतुआभास को देखते हैं उस समय, मतलब हेतु के जैसा ही है, बादल भी थे, बिजली भी थे, लेकिन कुछ क्वालिटी थी अपन समझ नहीं पाए कि ये झूठा वाला हेतु है, तो वो हेतुआभास होता है। समझो दोबारा से, हेतुआभास शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, हेतु और आभास। इसका शाब्दिक अर्थ होता है हेतु की तरह झलकना है, हेतु की भांति मालूम होना। यह दुष्ट हेतु है, मतलब बेकार हेतु है। देखो आचार्य लिखते हैं दुष्ट हेतु, क्योंकि उसके सारे अनुमान जो लगाते हैं ना व्यक्ति, और अपन हेतुआभास के शिकार होते हैं। अपन जब एबीसीडी भरते हैं, पीजी के एग्जाम में भरेंगे या फिर पीएमटी में देखे आए थे, अपन ने क्या यार ये सही है, ये सही है, ये सही है, कभी आता है पच्चीस बटा दो होता है आंसर तो, और बगल में लिखा आता है दो बटा पच्चीस, मतलब आंसर के समानार्थक ही है, और अपना ध्यान नहीं देते और उस पर टिक कर देते हैं दो बटा पच्चीस। और शायद रहता है कि मोस्टली गलत वाले पे टिक होता है मोस्टली।
तो ये सिंपल सी बात है, इसे ही अहेतु भी कहते हैं, अकारण भी कहते हैं, इसे ही अहेतु भी कहते हैं। अनुमान के प्रसंग में हेतुआभास का शब्द का प्रयोग अनुमान के दोष का पर्यायवाची है कि भाई अनुमान लगाने में अनुमान का जो दोष है, भाई अनुमान, अनुमान के दोष में जब पर्यायवाची डिटेल में जब अनुमान प्रमाण पढ़ते हैं, डिटेल में तो नहीं है अपने यहाँ पे BAMS फर्स्ट ईयर में, लेकिन डिटेल में जब कहीं भी बाहर जाके बाद में पढ़ते हैं तो दोष में आता है हेतुआभास कि भाई जो हेतुआभास है ना वो अनुमान लगाने में सबसे ज़्यादा गलती करवाता है, क्योंकि अपन हेतुआभास को ही, जो हेतु है ना, जो हेतुआभास मतलब अहेतु, उसको ही हेतु समझ लेते हैं। जैसे कि कोई गैस के गुब्बारे बन रहे हैं दूर में, तो अपन उसको धुआं समझ लिया अपन ने कि या देखो वहाँ पे धुआं है तो वहाँ पे अग्नि भी होगी। बादल ऐसे घूम रहे हैं, घुंघराले बादल हैं, उनको अपन ने धुआं समझ लिया है, तो वो धुआं और बादल एक जैसे ही लगते हैं क्योंकि वो समानार्थक हैं, तो अपन ने उसको क्या समझ लिया, धुआं समझ लिया, तो हो गया ना हेतुआभास। तो वो हेतुआभास है, मतलब हमेशा अनुमान में गलती कराने वाला, अनुमान का दोष, ठीक है, अनुमान के दोष का पर्यायवाची एक तरीके से हेतुआभास। और अपन जो भी एग्जाम देते हैं और जो भी गलती करते हैं ना अनुमान लगाने में, वो हेतुआभास की वजह से करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इस वजह से एग्जाम में आता है, क्योंकि हर मनुष्य, जैसे कि एग्जाम में क्वेश्चन आया कि रस के कार्य लिखिए, तो अपन इतना एग्जाम का प्रेशर इतना रहता है कि हम रस के गुण लिख के आ जाते हैं। आपको आपने सोचा कि रस के कार्य और गुण में क्या फर्क है, चलो तो ठीक है समझ लिया, क्योंकि अपन ने गलती हो गई, हेतुआभास कर लिया अपन ने, तो हेतुआभास बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर बोल रहा हूँ स्टार मार्क कर लो। हेतुआभास के भेद या प्रकार, हेतुआभास की परिभाषा समझ में आ गई, ऑल क्लियर समझ में आ रहा है सभी बच्चों को? फिफ्टीन सिक्सटीन बच्चे हैं, कोई आंसर देगा इस समय? ज्यादा तेज तो नहीं हो रहा ना? हेतुआभास के भेद या प्रकार, ओके सरिता, ओके वर्षा। हेतुआभास के भेद या प्रकार, हेतुआभास के भेद मतलब कितने प्रकार का है हेतुआभास, और टाइप्स मतलब एक ही बात है, चाहे भेद बोल दो या टाइप्स बोल दो एक ही बात है वो तो। ये पांच प्रकार का हेतुआभास है। सव्य विचार, विरुद्ध, सत्व प्रतिपक्ष, असिद्धि और वादित, ये पांच है, रट लो इनको। अब ये तो है ही नहीं कि A B C D E F G इतना इजी हो जाएगा याद कर लेंगे अब, क्योंकि अपन BAMS फर्स्ट ईयर में डॉक्टर बनने वाले हैं तो इतना डिफिकल्ट भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि डॉक्टर के लिए क्या डिफिकल्ट, सब कुछ ईजी हो जाता है डॉक्टर के लिए, क्योंकि अपन इस, इस प्रोफेशन में आए हैं तो अपने लिए कुछ ईजी नहीं होने वाला, बनाना पड़ता है ईजी। ठीक है, पहला है सव्य विचार।
सव्यभिचार, अब इसके कोटेशन कोई जरूरत नहीं है याद करने की, आगे बढ़ते हैं। जो हेतु अनेकांतिक होता है वह सविचार है। अनेकांतिक का अर्थ होता है नियत रहने वाला, अर्थात जो अपने साध्य के साथ हमेशा न रहे, बल्कि कभी साध्य के साथ तो कभी असाध्य के साथ। दो व्यक्ति हैं, कोई बात को बोल रहे हैं, तो जो अपन ने हेतु डिसाइड किया, जो कारण डिसाइड किया, वो कभी उसके पक्ष में चला जाता है, कभी उसके पक्ष में चला जाता है, तो मतलब इधर से उधर, इधर से उधर, तो बात सिद्ध नहीं हो पाती। एग्जाम्पल से समझो, सविचार हेतुआभास तीन प्रकार का होता है। पहले इसको परिभाषा एग्जाम्पल नहीं दिया, इसको मैं एग्जाम्पल बता देता हूँ। जैसे ब्राह्मण जनावी जनेऊ पहनता है, ठीक है, सभी विचार में एग्जाम्पल समझ लेते हैं कि ब्राह्मण जनेऊ पहनता है, तो ठीक है, अपन ने किसी व्यक्ति के गले में जनेऊ देखी तो ये ब्राह्मण बोलते हैं कि देखो ये ब्राह्मण है, इसने जनेऊ पहन रखी है। तो पड़ोसी बोलेगा नहीं यार जनेऊ तो मैंने पहन रखी है, मैं भी धर्मों को मानता हूँ, तो मैं तो ब्राह्मण नहीं हूँ। कुछ भी जात का हो सकता है, कोई से भी समाज का हो सकता है, वो जैन मुनि हो सकता है, बुद्ध हो सकता है, कुछ भी, क्योंकि जनेऊ एक सामान्य प्रक्रिया, किसी भी कोई पहनता है। इसका दूसरा एग्जाम्पल देखो, नॉर्मल है, तो जो जिसको हेतु अपन ने फिक्स किया था ना, वो फिक्स नहीं है, तो कभी वो ब्राह्मण भी पहन सकता है, कभी जोगी भी पहन सकता है। जो योगी होते हैं ना, योगी पुरुष, वो भी तो जनेऊ पहनते हैं। तो उसको आधार पर अपन किसी चीज़ का अनुमान नहीं लगते। अगर इसको मानकर अपन अनुमान लगाते हैं, अपन ने उसको चीज़ को देख के अनुमान लगाया उस व्यक्ति के बारे में कि ये ब्राह्मण है, तो अपन गलत होंगे, सिंपल सी बात है, क्योंकि हेतुआभास है, क्योंकि सब विचार ये इसमें थे जो नियत नहीं रहने वाला, अर्थात जो अपने साध्य के साथ हमेशा न रहे। ऐसा तो है ही नहीं कि ओनली ब्राह्मण ही जनेऊ पहनते हैं, ऐसा थोड़ी है। जनेऊ तो कौन कोई भी पहन सकता है, योगी पुरुष भी पहन सकते हैं, जो अपने भिक्षा मांगते हैं वो भी पहन सकते हैं, एक जो साधारण पाठ पूजा करने वाला व्यक्ति किसी भी समाज का वो भी पहन सकता है जनेऊ। तो उसके आधार पर अपन अनुमान लगाएंगे तो गलत तो होंगे ना सिद्धि से, तो होते हैं इसको हेतुआभास। ये है सव्यविचार। सव्यविचार तीन टाइप्स का होता है, परिभाषा याद कर लेना सविचार की, कि जो हेतु अनेकांतिक होता है वह सविचार है। अनेकांतिक का अर्थ होता है नियत न रहने वाला। सिंपल सा है, पहला तो वही ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी, ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा। पहला है साधारण, साध्य भाव के अधिकरण में रहने वाला हेतु। इसके तीन टाइप्स हैं। पहले जो सविचार है, देखो हेतुआभास के पांच प्रकार थे, उसमें पहला था सव्यविचार, इसके तीन टाइप्स हैं, सविचार के तीन उप टाइप्स हैं। साधारण, पहला है साधारण, दूसरा है साधारण, तीसरा अनुपसंहारी। तो साधारण समझो, साध्य अभाव के अधिकरण में रहने वाला हेतु साधारण नामक अनेकांतिक हेतुआभास है। कहने का तात्पर्य देखो, जो इसने बोल दिया लैंग्वेज में कोई पल्ले नहीं पड़ेगा। अब आता है कहने का तात्पर्य ये है कि बोलना क्या चाहते हो भाई, कहना क्या चाहते हो ये तो बताओ। कि जिसमें हेतु साध्य के साथ ही पाया जाता है और उसके अभाव में अलग अन्य वस्तु में पाया जाता है, उसे साधारण अनेकांतिक हेतुआभास कहते हैं। तो मतलब साधारण सव्यविचार।
उदाहरण, यह गाय है क्योंकि इसके सींग हैं। किसी व्यक्ति ने बताया था भाई गाय के सींग होते हैं, तो उसने सींग देखे तो वो बोलता है कि ये तो ये तो गाय है, सींग तो हिरण के भी होते हैं, सींग तो भैंस के भी होते हैं, तो सबको ही गाय थोड़ी मानेंगे। तो आपका हेतु सव्यभिचार साधारण हेतु आभास हो गया। यह गाय है क्योंकि इसके सींग है। सींग गाय साध में भी पाए जाते हैं और गाय के अतिरिक्त अन्य पशुओं में पाए जाते हैं। गाय के अतिरिक्त कितने सारे पशु हैं, सब में सींग पाए जाते हैं। क्या सबको गाय मान लोगे क्या? नहीं। तो आपका हेतु कौन सा हुआ? हेतुआभास बन गया हेतु तो। और कौन सा हेतुआभास बना? साधारण सव्यभिचारी। ठीक है, वो जनेऊ वाला एग्जाम्पल वहां फिट कर दिया, आप यहां भी फिट कर सकते हो। क्लियर। अब दूसरा देखो, असाधारण। असाधारण जो हेतु सभी सपक्षों और विपक्षों में व्यावर्त हो, अर्थात उनमें न रहने वाला हो किंतु पक्ष मात्र में रहे। जो हेतु सभी सपक्षों और विपक्षों से व्यावर्त, व्यावर्त यानी अनुपस्थित हो, अर्थात उनमें रह, न रहने वाला हो किंतु पक्ष मात्र में रहे, संदेह वाली स्थिति में रहे। पक्ष, पक्ष यानी लोकेशन, स्थान। देखो टर्मिनोलॉजी इसलिए पढ़ाई थी मैंने आपको पहले। वह असाधारण नाम का अनेकांतिक हेतुआभास है। सिंपल सी बात यह है कि कोई सा भी हेतु हो, ठीक है, हेतुआभास कब बनता है? जैसे कि ये बोलता है ओनली कि जो, इसको समझना बड़े आराम से, ज़्यादा जल्दीबाजी नहीं करूंगा, बाद में कर लूंगा, कोई टेंशन नहीं है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। जो हेतु सभी सपक्षों और विपक्षों में व्यावर्त हो, ओनली पक्ष में पाया जाता है। पक्ष, सपक्ष और विपक्ष, तीन चीज बताई थी। पक्ष यानी संदेह होना, मतलब उस लोकेशन पर संदेह भाई अग्नि है कि नहीं है। सपक्ष यानी कंफर्म हो गया, विपक्ष यानी तो है ही नहीं, मतलब सब कुछ जलाशय हो गया एक तरीके से। तो ये बोलता है कि सपक्ष और विपक्ष जब कंफर्मेशन वाली स्थिति आए तब उसका गायब हो जाना उस हेतु का, और व्यावर्त मतलब वो क्या बोलते हैं विपक्ष, विपक्ष में तो है ही नहीं, तो कंफर्मेशन वाली स्थिति में भी तो होना चाहिए। अपन ने किसी चीज को बोला कि वहां पे धुआं है, वहां पे अग्नि, अपन वहां पे गए, तो जब कंफर्मेशन कर रहे थे सपक्ष वाली स्थिति आई तो वो गायब हो जाता है, मतलब होता ही नहीं है। तो बच्चा किसमें है? ओनली पक्ष में रहता है, ओनली पक्ष मतलब संदेह वाली स्थिति। तथा उसमें न रहने वाला किंतु पक्ष मात्र में रहे, वह असाधारण नाम का अनेकांतिक हेतुआभास है। और जो सद हेतु है उसके गुण बताओ, उसके आप ये स्टडी किया था अपन ने कि वो सपक्ष में भी उपस्थित होना चाहिए, जब उसका प्रत्यक्ष करें आंखों से उस समय भी वो उपस्थित होना चाहिए। अगर वो ऐसा होता तो सद हेतु होता, लेकिन ऐसा नहीं है क्योंकि सपक्ष में वो गायब हो जाता है, व्यावर्त यानी गायब, अनुपस्थित, तो हो गया ना ऐसा हेतु, तो वो होता है असाधारण सव्यभिचारी हेतुआभास। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल समझ में नहीं आएगा आपके, हाई लेवल का है। इसमें प्रत्यक्ष प्रस्तुत पक्ष को छोड़कर उसका कोई अन्य उदाहरण नहीं मिलता। उदाहरण है शब्द नित्य, शब्द जो अपन सुनते हैं वो नित्य, क्योंकि उसमें शब्दत्व पाया जाता है।
सदत्व शब्द को छोड़कर अन्य किसी पदार्थ में नहीं पाया जाता, इसका कोई अन्य उदाहरण नहीं मिल सकता, अन्य उदाहरण के बिना व्याप्ति की स्थापना नहीं की जा सकती। सिंपल सी बात है, ओनली कि अपन शब्द वर्ड सुन रहे हैं, ठीक है, अपन शब्द सुन रहे हैं तो इस क्योंकि इसमें शब्दत्व है, इसमें कुछ ऐसी क्वालिटी जो अपनी श्रोतेंद्रियां सुनती है, शब्दत्व को सुनती है, लेकिन इसका अलग भाई शब्द क्यों सुनते हैं, इसका कोई अलग रीजन जो सपक्ष कंफर्मेशन दे कि देखो ऐसा वहां भी होता है। बोलते हैं ना कि एक प्रसिद्ध उदाहरण हो, व्याप्ति बनानी हो, सिद्ध करना हो, तो वो सिद्ध नहीं कर सकते, उसका ऐसा दूसरा उदाहरण मिलता ही नहीं है। अपन एग्जाम्पल देंगे, मान लो गंध वाला एग्जाम्पल देते हैं, वो गंध का एग्जाम्पल है, शब्द का एग्जाम्पल नहीं है। अपन रूप का एग्जाम्पल देंगे तो वो रूप का एग्जाम्पल है, शब्द का नहीं है। तो ये बोलता है कि शब्द नित्य है क्योंकि उसमें शब्दत्व पाया जाता है, शब्द के शब्द को छोड़कर अन्य किसी पदार्थ में, किसी पदार्थ में पाया जाता है कि शब्दत्व नहीं पाया जाता है, श्रोतेंद्रिय वाला जो कान में उसी में पाया जाता है, अपन को इतना पता है। इसका कोई अन्य उदाहरण नहीं मिल सकता है, अन्य उदाहरण के बिना व्याप्ति की संभावना नहीं की जा सकती, और व्याप्ति की संभावना नहीं की जा सकती मतलब साथ है कि अभाव है, तब तक उसको अपन असाधारण, इस तभी तो बोलता हूँ कि ये एग्जाम्पल है ना थोड़ा सा अटपटा जाएगा, आपके बाहर से जाएगा। तो मैंने इसको इसलिए बताया कि जो सभी सपक्ष और विपक्ष जो अपनी टर्मिनोलॉजी स्टार्ट की थी कि कंफर्मेशन के टाइम पे, और अपन ने सदहेतु के गुण किए थे पांच, उसमें सदहेतु का गुण था कि वो सपक्ष में भी उपस्थित हो तो उसे सदहेतु बोलते हैं, अगर सपक्ष में उपस्थित नहीं हो तो उसे असदहेतु बोलते हैं। तो उसके आधार पर समझाया, मुझे पता था एग्जाम्पल समझ में नहीं आता, इसलिए मैंने अभी जो पढ़ाया ना सदहेतु के पांच गुण, उसमें एक गुण था कि सपक्ष के टाइम पे उपस्थित हो, तो वो उपस्थित नहीं है सपक्ष के टाइम पे, तो ये हेतुआभास हो गया या असद हेतु हो गया, इसको बोलते हैं असाधारण। अब देखो अनुपसंहारी, अनुपसंहारी जो हेतु अन्वय दृष्टांत, अन्वय दृष्टांत, अन्वय यानी सात दृष्टांत। वर्षाराज असाधारण समझ में नहीं है, असाधारण का मतलब होता है, इसकी शुरुआत की परिभाषा दो वापिस, जो हेतु सभी सपक्षों और विपक्षों में व्यावर्त हो, मतलब जो कारण पक्ष के टाइम, मतलब सपक्ष, देखो पक्ष, पक्ष, सपक्ष, विपक्ष, तीन वर्ड होते हैं। पक्ष यानी होता है संदेह, सपक्ष यानी कंफर्मेशन, किसका, स्थान का, लोकेशन की बात कर रहा हूं, लोकेशन में संदेह, लोकेशन का कंफर्मेशन, और विपक्ष यानी एब्सेंट, है ही नहीं उस लोकेशन पे, वो चीज है ही नहीं। तो ये जो अपन ने अभी सदहेतु के पांच गुण किए थे, उसमें एक गुण था कि सदहेतु सपक्ष में भी उपस्थित होता है, तो इसमें देखो व्यावर्त है, अनुपस्थित है, तो ऑटोमेटिक ये सदहेतु है, ऑटोमेटिक हेत्वाभास हो गया। इस तरीके से मैंने इसको समझाया है, क्लियर, क्योंकि इसका सपक्ष में उपस्थित ही नहीं है ये, तो हेतुआभास तो बन ही गया ना। और सदहेतु के पांच गुण थे कि वो सपक्ष में भी उपस्थित होता है, अब सपक्ष में उपस्थित नहीं है तो सिंपल सी बात है ये हेतुआभास बन गया। इस तरीके से समझो, एग्जाम्पल पे मत जाइए नहीं तो समझ में कुछ नहीं आएगा।
अब देखो अनुपसंहारी, जो हेतु अन्वय दृष्टांत और व्यतिरेक दृष्टांत से रहित हो वह अनुपसंहारी नामक अनेकांतिक हेतुआभास है। इसके पक्ष के अतिरिक्त विश्व का अन्य कोई पदार्थ नहीं बचा जिसके साथ हेतु भावात्मक या अभावात्मक रूप में अपना संबंध स्थापित कर सके। उदाहरण, सब कुछ अनित्य प्रमेय होने के कारण। इसको समझो, अनुपसंहारी जो हेतु अन्वय दृष्टांत मतलब साथ वाले के दृष्टांत, साथ रहने का दृष्टांत मतलब साथ रहने का उदाहरण, और व्यतिरेक दृष्टांत मतलब उसका अभाव है, इस चीज का अभाव होगा या मतलब अनुपस्थित रहेगा, से रहित हो, ना तो साथ ना अभाव, कुछ भी ना, मतलब रहित होना ही नहीं है, वह अनुपसंहारी नामक अनेकांतिक हेत्वाभास है। ये परिभाषा आपको याद हो जाएगी, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। ये देखो अगला आगे पढ़ो, इसके पक्ष के अतिरिक्त विश्व में अन्य कोई पदार्थ नहीं बचता जिसके साथ हेतु भावात्मक या अभावात्मक रूप में अपना संबंध स्थापित। उदाहरण, सब कुछ अनित्य प्रमेय होने के कारण। यहाँ सब कुछ जब पक्ष हो गया तो सपक्ष या विपक्ष का दृष्टांत ही नहीं मिल सकता। तो ये बोलता है कि जब सब कुछ अनित्य, सब कुछ अनित्य। अब देखो ये बहुत बड़ी बात है कि सब कुछ अनित्य। अपन ऐसे बोल रहे हैं कि कभी ना कभी तो ये ब्रह्मांड नष्ट होगा, कभी ना कभी तो ये आत्मा नष्ट होगी, कभी ना कभी ये संसार की जितनी वस्तुएं, प्लास्टिक हो चाहे कोई भी चीज हो, कभी ना कभी तो नष्ट होगी, चाहे अरबों खरबों लाखों करोड़ों साल लगे, लेकिन कभी तो खत्म होगी, कभी तो ये पृथ्वी वापस समाप्त हो जाएगी, आसमान में जाके मिल जाएगी। तो ये देखो बहुत बड़ी बात बोली कि सब कुछ, जब सब कुछ ही आ गया तो बचा ही क्या, इसमें अपन भी आ गए, आत्मा भी आ गई, संसार भी आ गया, मन भी आ गया, काल भी आ गया, जितने भी नित्य पदार्थ हैं ना वो भी सब इंक्लूड हो गए, सब कुछ, कि एक ना एक दिन तो सब कुछ खत्म होगा। तो सब कुछ आ गया तो पक्ष, ये, ये बोलता है कि जहां सब कुछ जब पक्ष हो गया तो सपक्ष या विपक्ष का, तो क्या सपक्ष रहा तो कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है, सब कुछ में सभी आ गया, बात खत्म। उसको सपक्ष भी आ गया, विपक्ष भी आ गया। अब वहीं पे चाहे उसमें अभाव करो चाहे उसको कंफर्मेशन करो, लेकिन सब कुछ है भाई, यहाँ पे सब कुछ है, बात खत्म। ये अपन जाते हैं ना कि इस, जैसे कि अपन जाते हैं कोई जयपुर में बिग मार्केट में जाते हैं कि यहाँ पे हर तरह की सब्जी मिलती है, सब कुछ मिलता है, हर तरह की सब्जी मिलती है, सब कुछ उसमें आ गया कि सब कुछ मिलता है। तो अपन ऐसा नहीं बोल सकते कि यहाँ पे आम की सब्जी साथ में मिलती है तो हो जाता है अन्वय यानी साथ, यहाँ पे आम की सब्जी नहीं मिलती तो मतलब अभाव भी नहीं है और सहत रहने की सब कुछ आ गया, बात ही खत्म, सब कुछ समझो कि सब कुछ। अब मैं बोलूं कि मेरे को पदार्थ विज्ञान में सब कुछ आता है, मैं ऐसे बोलता हूँ, ये तो बेकार बात है, झूठ बात है, इसको सीरियसली मत लेना, ठीक है। जैसे कि आपको बोलता हूँ कि आपको पदार्थ विज्ञान सब आती है, तो आपके लिए क्या याद होना क्या रह जाना कि मैं ऐसे बोलूँ कि अभी आपने बोल दिया कि मुझे पदार्थ विज्ञान का सब कुछ आता है, क्लियर। अब मैं ऐसे ऐसे थोड़ी पूछ सकता हूँ आगे या आपको ये चैप्टर आता है, जब पदार्थ विज्ञान ही बोल दिया आपने तो आने का क्या मतलब, साथ रहने का क्या मतलब। अब मैं ऐसे बोलूँ कि आपको ये चैप्टर नहीं आता, उसका भी कोई मतलब नहीं है। तो इसका मीनिंग समझे आप, परिभाषा ही लिख लो आप पहले तो ना, कि वापस करना ऊपर, जो हेतु अन्वय दृष्टांत और व्यतिरेक दृष्टांत से रहित तो वह अनुपसंहारी नामक का अनेकांतिक हेत्वाभास है। इतनी सी परिभाषा लिख के आप लास्ट की लाइन लिखनी है कि जहाँ सब कुछ जब पक्ष हो गया सपक्ष हो गया, विपक्ष का दृष्टांत भी नहीं मिल सकता। जैसे मैंने बोला ना कि कोई मार्केट में गए कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक का सामान सब कुछ मिलता है, सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक सामान मिलता है, तो आप ऐसे पूछेंगे कि भाई यहाँ पे फ़ोन भी मिलता है क्या, तो ये कौन सी बात हुई। मैंने जब बोल ही दिया कि सब कुछ मिलता है तो बात ही खत्म, क्या सपक्ष क्या विपक्ष, ना तो किसी का अभाव है ना किसी की कंफर्मेशन की जरूरत है कि ये क्लियर है, तो सब कुछ आ गया। तो ये होता है, ये भी एक तरीके से बड़ा छलावा है, इसलिए इसको हेत्वाभास में डाला है, ठीक है। अनुपसंहारी यहाँ देखो, आप देखो तीनों में भेद बता रखा है, सविचारी हेत्वाभासी में परस्पर भेद, इसका क्षेत्र व्यापक है, ये पक्ष सपक्ष विपक्ष तीनों में रहता है, साधारण, क्योंकि अपन क्लियर कर सकते हैं। संदेह में भी सपक्ष और विपक्ष तीनों में रहता है, तीनों में रहता है मतलब एक तरीके से उसमें भी रहेगा, जैसे बोलते हैं ना जनेऊ ब्राह्मण पहनता है, तो अपन कंफर्मेशन करेंगे तब भी रहेंगे, और उसके जनेऊ का अभाव है तो विपक्ष में भी रहेगा, तो एक तरीके से तीनों में रहता है साधारण। असाधारण इसका क्षेत्र संकुचित होता है, ये केवल पक्ष में रहता है, मतलब शुरुआत की संदेह स्थिति में रहता है, जब कंफर्मेशन के टाइम पे जाएंगे ये गायब, विलुप्त, इसलिए ये असद हेतु था। अनुसरण इस ये पक्ष सर्वव्यापी होता है, इसमें पक्ष सर्वव्यापी है। मैंने बोल दिया कि यहाँ पे सब कुछ मिलता है, मतलब संदेह है, सब कुछ मिलता है, तो इसका मतलब ये है कि कंफर्मेशन की जरूरत ही नहीं थी, विपक्ष है नहीं उसमें, ओनली पक्ष ही रह गया, तो सर्वव्यापी पक्ष। तो इसका ये टाइप्स है ना, ये आपको थोड़ा सा देख लेना है, ये अपन विरुद्ध कल की क्लास में करेंगे, काफ़ी टाइम ले लिया मैंने आज क्लास किताब में, इसलिए किताब से थोड़ा बचता हूँ मैं, क्योंकि किताब में बहुत ज़्यादा बताना पड़ता है, ठीक है। Thank you.